दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि सिनेमा जो है वो आईना होता है समाज का। समाज में जो भी चीज़ें घट रही होती हैं, जो भी चीज़ें समसामयिक होती हैं या जो वहाँ का इतिहास होता है, जो कल्चर होता है, उसको हम सिनेमा के माध्यम से परोसते हैं। पब्लिक उसको देखती है और पूरे पब्लिक को हम सिनेमा के माध्यम से जो समाज की कुरीतियाँ हैं, अंधविश्वास है या समाज में जो ढोंग व्याप्त है, उन सबको हम दिखाकर और उनको एजुकेट कर सकते हैं, उनको उस चीज़ का एहसास करा सकते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि अ, समाज में कुछ ऐसी भी चीज़ें प्रैक्टिस में चल रही होती हैं जिसको पब्लिक का एहसास नहीं होता है। अगर उसको आप व्यापक तौर पे सिनेमा के माध्यम से अगर पर्दे पर ले आते हैं तो पब्लिक उसको देखकर समझ पाती है कि हाँ, इसमें कुछ खराबियाँ हैं। जैसे आपने देखा होगा पीके मूवी आई थी, तो पीके मूवी में जब भी लोगों ने जब लोगों ने देखा तो बहुत उस बहुत लोग खुश हुए और वो मूवी हिट होती गई, हिट होती गई। लोगों ने बहुत पसंद किया। बाद में उसका राजनीतिकरण करना लोगों ने, बाबाओं ढबाओं ने शुरू कर दिया कि एंटी हिंदू का उस पर चस्पा लगाने की कोशिश करने लगे। लेकिन बहरहाल लोगों को वो मूवी खूब पसंद आई थी। कारण ये था कि उसमें जो भी चीज़ें दिखाई जा रही थी प्रैक्टिकली वैसा ही होता है। नॉर्मली वैसा ही चीज़ें तो हो रही थी, वही चीज़ दिखाई गई और लोगों को समझ में आया कि हाँ यार, हो तो ऐसा ही रहा है लेकिन वो गलत हो रहा है, वो तो पाखंड है, अंधविश्वास है। तो सिनेमा हमेशा ही समाज की चीज़ों को पर्दे पर ले आता है, दिखाता है और उससे आप चाहें तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं समाज की भलाई के लिए। सवाल ये है कि भारत का जो सिनेमा है, क्या उसने समाज में जो बुराइयां व्याप्त हैं, जो जातिवाद की जड़ें हैं, जो अंधविश्वास पाखंड है, इन सबको क्या उसने उस स्तर पर लोगों के सामने लाने की कोशिश की है? क्या उसने उस विभत्स रूप को जो समाज की सबसे बड़ी कुरीति है उसको दिखाने की कोशिश की है, लोगों को एहसास जगाने की कोशिश की है, जिसको जान समझकर लोग उन चीज़ों को समझ सके कि कहाँ पे वो गलती कर रहे हैं या समाज पूरा कहाँ पे गलती कर रहा है। तो इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे और जानेंगे, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। हम लोग बार-बार ये चीज़ें सोचते हैं कि जिन पहलुओं पर हम चर्चा करते हैं उन पहलुओं को कैसे उस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए।
और सॉल्व करने के क्या-क्या वेपन्स हैं, क्या-क्या हथियार हैं, उन सब के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। और ये भी जानना ज़रूरी है कि किन जगहों पर काम न होने की वजह से ये प्रॉब्लम अभी तक बनी हुई है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारा सिनेमा है, जिसको हम लोग आमतौर पर बॉलीवुड कहते हैं, क्षेत्रीय भी है बहुत सारे। भारत तो भारत में लगभग साढ़े तीन सौ फिल्में बना करती थी अभी कोरोना काल आने से पहले अमूमन, और क्षेत्रीय फिल्में वगैरह भी हमेशा बनते रहती हैं। और अब तो आप देख रहे हैं कि साउथ की फिल्में बॉलीवुड की फिल्मों से ज़्यादा बेहतर कारोबार कर पा रही है और बॉलीवुड की फिल्में लगातार फ्लॉप होती जा रही हैं। तो खैर, यहाँ पे इसको शुरू करने से पहले मैं लीगल डिस्क्लेमर दिखा देता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, यहाँ पे जो भी स्ट्रीम होती है, जो प्रेजेंटेशन होते हैं, डिबेट्स होता है, इन सब का उद्देश्य साइंटिफिक टेम्परामेंट को इंकरेज करना होता है। अब हॉलीवुड की हम बात करें तो हॉलीवुड में आपने ये नाम सुना होगा, आ, हेल बेरी हैं और ये वाशिंगटन हैं। इन दोनों को 2001-2 के करीब में इन दोनों को ही ऑस्कर मिला था, बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेस का। ये दोनों ब्लैक एक्टर हैं और ब्लैक एक्ट्रेस हैं। तो वहाँ का जो सिनेमा है हॉलीवुड का, देखें कि ऑस्कर नॉमिनेशन के लिए या ऑस्कर अवार्ड मिलना कितनी बड़ी उपलब्धि होती है। और 2002 का वो दौर था जब ये दोनों एक्टर और एक्ट्रेस को एक साथ ही बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेस अलग-अलग फिल्मों के लिए दिया गया था और दोनों ब्लैक्स हैं। और अमेरिका में ब्लैक एंड वाइट का जो है ये दिक्कत रही है, वहाँ पे भी सुपरमेसी, वाइट सुपरमेसी जो बरकरार थी, लेकिन जब इन्हें मौका दिया गया, ब्लैक्स को भी जब मौका दिया गया, तो इन्होंने ऐसी चीज़ें कर दिखाई, इन्होंने ऐसी चीज़ें कर दिखाई जहाँ पे पहुँचने की लोग सोचते हैं। आज आप चले जाएं हॉलीवुड में तो ऐसे ऐसे सुपरस्टार हैं, सिंगर हैं, इतने अच्छे कार्टूनिस्ट हैं, डायरेक्टर हैं, हर फील्ड में ब्लैक्स का जलवा है। प्रतिभाओं की कमी नहीं है, मौका मिलना चाहिए। भारत में क्या हुआ कि भारत में हम ताने मारते खूब हैं, अब मौका कभी नहीं देना चाहते। जो रिप्रेजेंटेशन देने की बात आई थी उसको हमने रिजर्वेशन, तो कभी खैरात, तो कभी क्या, तो कभी क्या, हमेशा एक नए नए लफ्ज़ लेकर और हमेशा ही जो प्रतिभाएं होती हैं जिनको बढ़ने का आगे मौका दिया जाना चाहिए उनको दबाते रहते हैं।
लेकिन हॉलीवुड में आप देख पा रहे हैं कि जिन्हें जब मौका मिला तो वो आगे निकले। हम भारत में मौका ही नहीं देना चाहते हैं। तो ये फ़िल्म यहाँ पे आप देख पा रहे हैं और ये ऐसी एक फ़िल्म नहीं है, ऐसी बहुतेरे फ़िल्में हैं जिनमें ब्लैक्स जो हैं उनको मिला था। एक और ये फ़िल्म आपको याद होगी, ये 2013 में आई थी, twelve twelve years in a slave ये फ़िल्म थी। इसका ये सीन आपको देखकर याद आ रहा होगा। और वहाँ पे एक सोचे ज़रा कि इस फ़िल्म को ऑस्कर दिया गया। जब भी वहाँ पे ब्लैक्स पे फ़िल्में बनती हैं और जो उनकी कहानियाँ बताती हैं कि उन पर कितना दर्दनाक अत्याचार हुआ था, वाइट्स ने कैसे उनको उनका शोषण किया था, अत्याचार किया था, ऐसी फ़िल्मों को वहाँ पे ऑस्कर देकर, तरह-तरह के अवार्ड देकर उन्हें प्रोत्साहित किया जाता है कि हाँ, आपने सही दिखाया है और इस तरह की फ़िल्मों का मनोबल बढ़ता है। उन्हें जो एम होता है फ़िल्में बनाने का, अल्टीमेट एम तो मुनाफा कमाना होता है, तो वो जब इन्हें अवार्ड भी मिलते हैं, तरह-तरह के प्रोत्साहन मिलते हैं, तो वहाँ के जो डायरेक्टर्स हैं, वहाँ के जो लोग हैं, जो इस पर काम करने वाले हैं, वो बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित होते हैं और फिर इस चीज़ को और अच्छे ढंग से बनाने की कोशिश करते हैं, उस लेवल का बनाते हैं कि सीधे ऑस्कर अवार्ड्स मिल सके, एकेडमिक जो अवार्ड्स होते हैं वो एक वो मिल सके। तो ये आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये क्वालिटी होती है और प्रोत्साहन होता है। ये पोस्टर था ये ट्वेल्व इयर्स स्लेव का। अच्छा, यही नहीं, इसके बाद से एक और बहुचर्चित फ़िल्में अभी आई हैं, 2018 में आई थी। आ, ये पोस्टर आपको देखकर याद आया होगा। क्या गजब की मूवी थी ब्लैक पैंथर। इसमें जो एक्टर्स थे, तमाम एक्टर एक्ट्रेस जो थे, पूरे ब्लैक्स थे इसमें। और ये फ़िल्म जो है इसने पूरे पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए धड़ाम कर दिया था। सारे जितने भी अभी तक हॉलीवुड की थी या दुनिया में जो रिकॉर्ड बनी थी, सबको धड़ाधड़ तोड़ते चला गया। इतनी बेहतरीन सुपरहिट फ़िल्म गई। और ये सारे एक्टर एक्ट्रेस जो थे ये ब्लैक्स थे। जरा सोचे जिन्हें जो फ़िल्में जब बनती थी, डिजैंगो चेंज मूवी करके आई थी, वो भी वाइट ब्लैक के बीच के संघर्ष की कहानी कहते हुई मूवी थी। तो उसमें लियोनार्डो कैप्रियो भी थे। तो लियोनार्डो दो कैप्रियो वो वाइट थे, उनके उनके साथ एक सीन आता है जब जो एक ब्लैक जिसको स्लैब बना के रखा गया था उसे एक दूसरा वाइट छुड़ा कर ले आता है और जो ब्लैक का जो मालिक होता है, मालिक क्या होता है, जो छुड़ा कर लाया होता है वो कैप्रियो के साथ मीटिंग में होता है। तो मीटिंग अचानक से ही वो फेल कर जाती है और उसमें कैप्रियो गुस्सा हो जाता है और फिर वो अपने अ, हथौड़ा निकालता है और इसको मारने के लिए जो ब्लैक गुलाम होता है, तब वहाँ एक डायलॉग देता है, कहता है कि ये जो तेरी खोपड़ी है इस खोपड़ी के नीचे कुछ भी नहीं छुपा हुआ है। एक मोटा भद्दा-सा ऐसे मतलब एक ताना होता है वहाँ पे कि तुम ब्लैक्स जो होते हो तुम्हारे अंदर कोई दिमाग नहीं होता है, तुम्हारे अंदर कुछ भी अ, तुम लोग बेकार होते हो। हम व्हाइट्स जो हैं वो ही अ, सुपीरियर हैं, हम में दिमाग होता है, हम में अ, सारी चीज़ें होती हैं, सुप्रीमेसी होती है, सोचने समझने डिसीजन लेने की क्षमता होती है। तुम लोग बेवकूफ़ हो इसीलिए आज तक गुलाम रहे गुलाम रहे हो। इस तरह की बातें यहाँ पे देखने को मिलती है उस फ़िल्म में। तो वो डायलॉग जो है वो दिखाया गया डिच अ, चैंगो अ, डिचैंगो चेंज ऐसे करके मूवी अ, का नाम था, डेंगो चेंज नाम देख लीजिएगा। तो इससे ये पता चलता है कि कितना जो व्हाइट्स थे वो कितना ब्लैक से नफ़रत किया करते थे और उनको अ, बहुत बेकार समझते थे। और चूँकि सदियों से वो गुलाम रहे थे ब्लैक्स तो हमेशा से ही उ- ये व्हाइट लोगों ने ये मान ही लिया था कि ये गुलामी के लिए ही पैदा हुए हैं और उसी तरह से उनके साथ बिहेव करते थे, मौका कभी नहीं दिए। लेकिन आज आप देख पा रहे हैं कि जब ब्लैक्स को मौका मिला, जो भी इनके साथ अफ़र्मेटिव एक्शन वहाँ की गवर्नमेंट ने लिया, इनको आगे बढ़ने का मौका मिला, तो आप देखें कि इन्होंने सारी सीमाएँ तोड़ दी। भारत में ये दिन कब आएगा? भारत में ये दिन कब आएगा? भारत में क्या आपने कभी सुना है कि बॉलीवुड में पूरा का पूरा एक फ़िल्म बनाया गया हो, जिसका डायरेक्टर से लेकर, एक्टर से लेकर, एक्ट्रेस से लेकर, एक्टर सब के सब जो है बहुजन वर्ग के हों? ऐसा कभी आपको सुनने को नहीं मिलेगा क्योंकि बॉलीवुड में बहुजन का प्रतिनिधित्व ही नहीं है। वहाँ पे पूरी तरह से एक ख़ास वर्ग के लोगों की छत्रछाया में बॉलीवुड हमेशा से ही फँसा रहा है। चाहे वो डायरेक्टर हों, एक्टर हों, एक्ट्रेस हों, पीढ़ी दर पीढ़ी और कुछ ख़ास लोगों का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है, फ़िल्में डिस्ट्रीब्यूट जो करते हैं, वो भी ख़ास तरह के लोगों के अंदर फँसा हुआ है। का पार्टिकुलर एक ख़ास अ, कास्ट के लोगों के अंदर फँसा हुआ है और इस तरह से बॉलीवुड जो है वही चीज़ बनाता है जो वो लोग पसंद करते हैं। बॉलीवुड कभी भी वो चीज़ नहीं दिखाना चाहता है जो वो लोग नहीं पसंद करते। जैसे भारत का सबसे बीभत्स चेहरा कास्टिज़्म है और बॉलीवुड में कास्टिज़्म पे फ़िल्में नहीं बनती हैं। कभी इतनी अच्छी फ़िल्में कभी इतनी अच्छी फ़िल्में ये ना बनाते हैं और ना इतनी उसको बेहतर उसका अ, आप कहें कि उसकी ना डायरेक्शन होगी। दरअसल वो लोग इंटरेस्ट ही नहीं लेते हैं।
कहा जाता है कि जो पीड़ा जिस जो पीड़ा बहुजन समाज ने झेला है, वो पीड़ा तो इन्होंने कभी झेला ही नहीं, तो वो उसको प्रॉब्लम ही नहीं मानते। भारत में जो तथाकथित अपर कास्ट है, वो जातिवाद को प्रॉब्लम ही नहीं मानता है, क्योंकि वो कभी इस पीड़ा से झेला नहीं। और वो जब बॉलीवुड में नेतृत्व कर रहा है, हर जगह बैठा हुआ है, तो वो क्यों इस मामले में इंटरेस्ट लेगा? अगर उसके सामने कोई ऐसी स्क्रिप्ट आती भी है, तो वो ये सोचेगा यार इससे कमाई थोड़ी होगी, इससे कौन देखेगा इसको? क्योंकि वो खुद ही इस चीज़ को पसंद नहीं करता है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये जो अ, लोगों का जो बॉलीवुड में जो एक चेहरा है, एक उदासीन चेहरा है, जो बहुजन अ, वर्ग के प्रति, यही कारण है कि ये जो प्रॉब्लम है, वो सबके सामने कभी आ ही नहीं पाई। इवन जो सो कॉल्ड अपर कास्ट था, उसमें से भी एक जो बड़ा वर्ग है, वो भी उसके सामने भी फ़िल्मों के माध्यम से अगर ये चीज़ें पहुँचती, अच्छे डायरेक्शन में, अच्छी पटकथा के साथ, अच्छे एक्शन के साथ, अच्छे अ, ज- जो सिनेमैटोग्राफ़ी के साथ, तो वो लोग भी इस चीज़ को समझ पाते। लेकिन कभी पहुँचाया ही नहीं इन्हें, इनमें कोई इंटरेस्ट नहीं है इन लोगों को। तो जब नहीं है, तो वहाँ की पब्लिक कभी समझी नहीं। उनको वही चाहिए, आइटम सॉन्ग चाहिए, वही 2-4 फड़फड़ाती और सरसराती हुए डायलॉग चाहिए, वही थोड़े-मोड़े एक्शन चाहिए, हवा में उड़ती हुई वो चाहिए, फिर किसी दुर्गा को बैठा देंगे, गणेश को बैठा देंगे और हीरो मर रहा होगा और उसकी माँ जाकर दुर्गा के सामने, काली के सामने या किसी ईश्वर के सामने जाकर रो रही होगी कि मेरे बेटे को जान दे दो, जान दे दो और अचानक से जो है फूल बरसेगा, फूल गिरेगा और वो पत्थर की और मूर्ति की जो देवी है, उसकी आँखें चमकेगी या बच्चा हीरो जो है उठ खड़ा हो जाएगा। ये दिखा-दिखा के इन लोगों ने बॉलीवुड को और नरक बना दिया, पूरी तरह से। आज नतीजा ये है, बॉलीवुड का हाल ये हो गया है कि इनकी हर फ़िल्म पट रही पिट रही है।